Google webmaster tool यानी कि Google search console में blog या website submit kaise karen, आज की इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूँ। Google search console में अपना blog submit करके आप अपने blog की सर्च रैंक को गूगल पर इंक्रीज कर सकते हैं, high quality traffic अपने blog पर ला सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप जानते होंगे, दुनिया भर में ज़्यादातर लोग अपने डाउट्स का सॉल्यूशन सर्च करने के लिए गूगल सर्च का यूज़ करते हैं और गूगल भी लोगों की सर्च रिक्वेस्ट से रिलेटेड रिजल्ट्स को उनके सामने शो करता है और गूगल जो रिजल्ट यूज़र्स के सामने दिखाता है उनमें किसी न किसी वेबसाइट ऑनर या फिर ब्लॉगर की वेबसाइट्स के लिंक होते हैं। इसलिए अगर आपकी वेबसाइट है या फिर आप एक ब्लॉगर है तो आपको अपनी साइट की लिंक को गूगल में submit ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से आप अपनी वेबसाइट पोस्ट को गूगल सर्च में ला सकते हैं, अपने blog को गूगल पर रैंक कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले Google search console में अपनी वेबसाइट को submit करना होगा, तभी आप अपने blog की हर एक पोस्ट को गूगल पर रैंक करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अपनी वेबसाइट को Google search console में submit करने के लिए इस तरह से आपको Google search console की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप इसे ओपन कर सकते हैं। ये वेबसाइट ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्टार्ट now के इस बटन पर क्लिक करना है, जिसके बाद वेबसाइट प्रॉपर्टी एंटर करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइज, यहाँ पर आप फर्स्ट सेक्शन में अपना डोमेन एंटर कर सकते हैं और डीएनएस को वेरीफाई करके blog submit कर सकते हैं। इसके अलावा यूआरएल प्रीफिक्स सेक्शन में आप अपने blog का यूआरएल एंटर करके अपने blog को वेरीफाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको अपने blog का लिंक एंटर करना है और कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अगर आपका blog ब्लॉगर प्लेटफॉर्म पर है तो वो ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। अदरवाइज अगर आप कस्टम डोमेन का यूज़ करते हैं तो इस तरह से एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर अपनी वेबसाइट की ऑनरशिप वेरीफाई करने का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो गाइस, यहाँ पर आप चार पांच तरीकों से अपनी वेबसाइट को वेरीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो पहला मेथड दिया गया है वो है एच टी एम एल फाइल। इसमें ये वाली H T M L file download करके और फिर अपने blog में अपलोड करके आप अपनी वेबसाइट की ऑनरशिप को वेरीफाई कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर आप गूगल एनालिटिक अकाउंट का यूज़ कर सकते हैं, गूगल टैग मैनेजर और डोमेन नेम प्रोवाइडर का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो सबसे इंस्टेंट मेथड है वो है एच टी एम एल टैग को अपने blog में ऐड करना। तो दोस्तों, यहाँ पर H T M L tag drop down पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद एक मेटा टैग आपके सामने आएगा। तो गाइस, आपको इस H T M L tag को सेलेक्ट ऑल करके कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपने blog में लॉगिन करना है। अगर आपका blog wordpress प्लेटफॉर्म पर है तो आपको wordpress में लॉगिन करके wordpress डैशबोर्ड के लेफ्ट साइड मेन्यू में अपीयरेंस ऑप्शन पर क्लिक करके थीम एडिटर ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके wordpress blog का थीम फाइल एडिटर ओपन हो जाएगा। तो गाइस, यहाँ पर आपको राइट साइड मेन्यू में थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और थीम हेडर का ये ऑप्शन आप देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद थीम हेडर कंटेंट्स आपके सामने आएंगे। तो गाइस, यहाँ पर आपको टॉप में ही हेड टैग मिल जाएगा। इस हेड टैग के जस्ट नीचे आपको Google search console में कॉपी किया हुआ मेटा कोड पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में आपको अपडेट फाइल ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपके ब्लॉग का थीम फाइल एडिटर सेव हो जाएगा। तो गाइस अब आपको वापस Google search console में आना है और यहाँ पर इस पॉपअप विंडो में वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जिसके बाद आपकी साइट Google search console में सबमिट हो जाएगी। ब्लॉग सबमिट होने के बाद अब आप अपने ब्लॉग की हर एक पोस्ट को Google search console में सबमिट कर सकते हैं और अपनी ब्लॉग पोस्ट को गूगल सर्च में रैंक कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने ब्लॉग की search engine optimization के लिए आपको अपने ब्लॉग को Google search console में सबमिट ज़रूर करना चाहिए। Google search console में ब्लॉग सबमिट करने के बाद किस तरह से आप अपनी ब्लॉग पोस्ट को यहाँ पर सबमिट करके गूगल सर्च में ला सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।